मध्यप्रदेश के मुख्या प्रदेश में स्वास्त व्यवस्ताओं को दुर्स्त करनी का हर संबब प्रयास करने हैं लेकिन सरकारी स्वास्त सेवाओं का हाल किसी से छिपा हुआ नहीं है शापुर थानाशेद के ग्राम फोपनार में प्रात्मे एक स्वास केंद की एक लापरवाही सामने आई है हॉस्पिटल बंद और नर्स छुट्टी पर होने के कारण एक गर्वती महिला एक घंटे तक बाहर ही तड़पती रही जिसके बाद महले और आशाकारी करताओं की मदद से महिला ने अपने बच्चे को हॉस्पिटल के बाहर ही जर्म दिया जैसे इसकी ख़वर युवा नेता राहूल महाचंग को लगी तो फोरण वह पहुचे और सफाई कर्वचारी और नर्स को अर्जेंट में लाकर उस गर्वती महिला को अंसारी BMO श्यापपूर द्वारा बताया गया कि दोनों नर्स घरे रुकारी के लिए एमर्जेंसी में अपने घर जाना पड़ा उनके जगहा पर नर्ष सुनीता चोहान की ड्यूटी लगाई गई थी देरी से पहुचने के कारण महिला की बाहर ही डिलेवरी हो गई थी इ यदि कोई अपने टाइम पर उपस्तित नहीं थे तो उनके खिलाफ कारवाही की जाएगी अपने घर जाना पड़ा उनकी जगह पर अकास्मिक ड्यूटी सुनीता चोहान की लगाई गई थी सर वहाँ पर शिश्टर नहीं पोची जिसके वज़े से डिलेवरी बाहरी हो गई इस पर आपकी इस नर्से के बारे पर कारण आए मैं जाज करवाँगा इसकी और अगर जाज पाये जाता है कि सुनीता चोहान अपने कारे पर उपस्तित नहीं थी तो उनके खिलाफ करवाई हो सर आपका नाम मैं डॉक्टर मुम्ताद अंसारी वियमो शापूँ Wars of Rights के लिए बुरानपूर से शकील खान की रिपोर्ट